Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, ये वीडियो मैंने बहुत ही ज़्यादा मेहनत करके बनाई है और इसमें मैंने बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है अपना। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिए। मैं आपको हर एनालिसिस के साथ बताऊंगा, starting from the number of the seats, क्या इंपैक्ट है, क्या 2019 में कट ऑफ थी, उसका 2020 पे क्या इंपैक्ट आएगा और उस हिसाब से कट ऑफ कितना जाएगा, किस कैटेगरी का क्या रहेगा, आपके सारे क्वेश्चंस का जवाब इस वीडियो में मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो बिना टाइम को बर्बाद किए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इसमें हम सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं, चाहे वो कैटेगरी वाइज कट ऑफ हो, चाहे वो एमबीबीएस मिलने वाले कॉलेज हों, चाहे वो हमें ये बताना हो कि, कि 2019 के कंपैरिजन में कट ऑफ कितना ज़्यादा वेरी करेगा और कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कट ऑफ को सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं। तो चलते दोस्तों अपने मेन कंटेंट के ऊपर। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ले चलता हूं कि आपका 2019 में इस पर क्या एनालिसिस है। तो ये सबसे पहले मैं बात करूंगा 2019 की करूंगा दोस्तों। तो 2019 में जो गवर्नमेंट एमबीबीएस के कॉलेज है 50% AIQ कोटा के लिए, जो 2019 की पहले हम बात कर रहे हैं, तो जनरल में जिस कैंडिडेट के the candidate who got 581 marks, उसकी रैंक आई थी 12,611। So this is the approximate rank जो 2019 में स्टूडेंट की आई थी। तो जिस स्टूडेंट के 581 मार्क्स आ रहे थे जनरल कैटेगरी में, उसकी 12,611 रैंक आई थी। जिस कैंडिडेट के same marks with OBC category, अगर हम ओबीसी कैटेगरी में देखते हैं सेम मार्क्स हैं, वहाँ पे ओबीसी वाले कैंडिडेट की रैंक आई थी 12,614 के अप्रॉक्स आई थी। उसके साथ साथ मैं आपको पहले बता देना चाहता हूँ कि आप ओबीसी और जनरल में ज़्यादा डिफरेंशिएट ना करें, क्योंकि AIQ कोटा में लगभग दोनों की बराबर कट ऑफ जाती है। अगर हम एससी और एसटी कैटेगरी की बात करते हैं दोस्तों, तो एससी कैटेगरी में अगर आप यहाँ पे देखोगे, एससी कैटेगरी में जिस स्टूडेंट के 462 मार्क्स आए थे वहाँ उसकी रैंक आई थी 74,400। और अगर हम एसटी कैटेगरी की बात करें यहाँ पे दोस्तों, तो एसटी कैटेगरी में आप खुद देख सकते हो कि 445 मार्क्स कैंडिडेट के मार्क्स कितने आए थे 445 और उसकी रैंक आई थी 85,200। तो ये थे 2019 की MBBS AIQ कोटा की कट ऑफ के हिसाब से मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है कि ये मार्क्स पे ये रैंक आई थी। तो अगर आप देख सकते हो किसी अगर 580 के आसपास मार्क्स आ रहे हैं तो उसकी ऑल इंडिया रैंक 12,000 के आसपास आ रही थी। अगर S C S T category की बात करते हैं तो 462 मार्क्स पे 74,400 और एस टी कैटेगरी में 445 मार्क्स पे 85,000। तो ये थी 2019 की कट ऑफ। अब चलते हैं दोस्तों 2020 की कट ऑफ के ऊपर। तो 2020 की कट ऑफ को जो फैक्टर्स है जो इम्पैक्ट करेंगे वो चार फैक्टर है दोस्तों, 1, 2, 3 and 4। These are the four factors which will be impacting 2020 cut off. First thing is candidates appeared in the exam. Second thing is seat available for the government college. Third thing is difficulty level of paper and fourth thing is the COVID-19 impact. तो अगर हम इन चारों फैक्टर्स के बारे में बातें करते हैं तो मैं आपको ये बताऊंगा कि इनका क्या इम्पैक्ट है, मतलब कितने कैंडिडेट इंक्रीज हुए, कितनी सीट्स इंक्रीज हुई, पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल क्या था। इन फैक्टर्स पे हम एक एक करके यहाँ पे बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम चलते हैं अपने पेपर के लेवल के ऊपर। NEET 2020 का जो पेपर था 2020, 2020 का जो पेपर था उसके एनालिसिस के ऊपर हम चलते हैं। तो हम देखेंगे कि जो physics का लेवल था वो इजी था। आपको 2020 में ऐसे स्टूडेंट मिल जाएंगे जिनके physics में लगभग जो एम्स जाने वाले बंदे हैं उनका पूरे नंबर आ रहे होंगे। उसके बाद केमिस्ट्री में हम देखेंगे, केमिस्ट्री का जो लेवल था दोस्तों वो एवरेज था, physics का ईजी था। उसके बाद अगर हम बोटनी की बात करते हैं तो एवरेज टू मॉडरेट था, और हम जूलॉजी की बात करते हैं तो मॉडरेट था। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे टफ लेवल किसी का नहीं है, पेपर का लेवल सेम एग्जैक्टली 2019 के हिसाब से आया था। तो ये तो था दोस्तों पेपर का लेवल, जिससे आप लोग भी एग्री करते हैं कि physics ईजी आई थी, केमिस्ट्री एवरेज आई थी, और जो biology थी वो एवरेज से मॉडरेट के बीच में यहाँ पे आई थी। तो biology ज़्यादा इम्पैक्ट कर रही है, biology की क्वेश्चंस ज़्यादा आए थे। अगर हम चलते हैं इन चीज़ों के ऊपर दोस्तों, अगर हम और आगे बढ़ते हैं तो मैं आपको बता देना चाहूँगा फ्रेंड्स कि आप अगर ये फैक्टर्स देखोगे यहाँ पे कि इसमें जो marks required for the government seats depends on, तो इसके क्या-क्या फैक्टर्स होते हैं। तो अगर हम इन एक एक फैक्टर को हम ढंग से बात करें तो हम देखेंगे कि candidates appeared in exam seventy five four, seventy four के मोर देन 2019, मतलब 2020 में 74 के स्टूडेंट्स ज़्यादा अप्लाई हुए थे 2019 में। मतलब आप मान के चलो 75,000 स्टूडेंट ज़्यादा थे NEET 2020 में 2019 के कंपैरिजन में, है ना। उसके बाद क्या है, seat available for government MBBS college almost 5 के मोर देन, तो लगभग क्या हुआ है, अगर एटी, सेवेंटी फोर थाउजेंड के मतलब अगर बढ़े हैं तो उसके साथ साथ आपकी सीटें भी बढ़ी हैं। अब इसमें मैं जैसे मैंने यहाँ पे लिखा ऑलमोस्ट 1000 सीट्स फॉर 15% AIQ quota, इसमें मैंने एम्स को इंक्लूड नहीं किया। अब आप बोलोगे कि मैंने आप यहाँ पे एम्स को इंक्लूड क्यों नहीं किया। दोस्तों जो स्टूडेंट एग्ज़ाम देते थे इसका, वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, वो नीट का देते थे, वो एम्स का अलग से भी देते थे, वो ही टॉपर्स नीट में हुआ करते थे और वो फाइनली जाके एम्स ज्वाइन कर लेते थे। तो लॉजिकली अगर देखा जाए तो वो स्टूडेंट्स ऑलरेडी इंक्लूडेड है इसके अंदर। दूसरा चाहता है कि difficulty of the paper, paper का लेवल कैसा था, तो इसमें ऑलमोस्ट इक्वल था, little bit easier than 2019। तो लोग तो ऐसे ही बोल रहे हैं कि 2019 की कंपैरिजन में ईजी था। और जब सबसे लास्ट वाला फैक्टर है वो कोविड नाइन्टीन इम्पैक्ट है कि उसमें स्टूडेंट का क्या रोल था कि मतलब स्टूडेंट्स को प्रिपरेशन करने का काफ़ी ज़्यादा टाइम मिला था। तो ये चार बहुत डिसाइडिंग फैक्टर्स हैं जो मैंने आपके सामने यहाँ पे बता दिए हैं। तो जो दो मेन, मेन फैक्टर्स थे मैंने आपको यहाँ पे बताए, सेवेंटी फाइव फोर के स्टूडेंट्स ज़्यादा थे, उसके बाद जो सीट्स बढ़ी है वो 5 के मोर देन 2019 और हज़ार माइनस एम, एम्स को इंक्लू-, मैंने इंक्लूड नहीं किया क्योंकि एम्स तो ऑलरेडी इंक्लूडेड रहता था किस लेवल पे, क्योंकि एम्स के बच्चे पहले से अप्लाई करते थे तो वो ज्वाइन नहीं करते थे बट हमेशा एग्ज़ाम पहले दिया करते थे। और डिफ़िकल्टी लोग बोल रहे हैं 2019, अ, के सिमिलर ही था, टफ नहीं था। अब हम चलते हैं दोस्तों, इससे Cut off पे क्या इम्पैक्ट आ सकता है, इन चीज़ों का Cut off पे क्या इम्पैक्ट रहेगा। तो Cut off जो मैंने एक्सपेक्टेड रखी है दोस्तों, this can be the expected cut off for government MBBS college. आप देख सकते हो जनरल ओबीसी 585 प्लस माइनस 5 मार्क्स, अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आपकी 2020 में, मैं यह बात कर रहा हूँ 2020 में आपकी ए I R आएगी 14,000 से 15,000 के अप्रॉक्स आएगी। If you belong from SC category and your marks are uh, around 465 plus minus 5, तो आपकी जो रैंक है वो 77,000 से 80,000 के बीच आएगी। अगर आप एस टी कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो और आपके if you are getting marks around 445 plus minus five, मतलब 445 प्लस माइनस पाँच, तो आपकी जो ए I R है वो 87,000 से 90,000 तक आएगी। और मैं ये बता रहा हूँ आपको, इस रैंक पे आपको हर कैटेगरी में M B B S government college guarantee के साथ मिल जाएगा। तो काफ़ी स्टूडेंट्स मेरे साथ कमेंट करके पूछते हैं तो एक्सपेक्टेड Cut off में मेरे इतने मार्क्स आ रहे हैं, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा? उन चीज़ों का जवाब आपके सामने है। If you are getting 585 marks means you are in safe zone, you can get a MBBS college and your rank would be around 14,000 to 15,000. If you belong to from SC category, if and your marks around 465 plus minus 5 marks, then your AIR will be around 77,000 to 80,000. If you belong from ST category and if your marks around 445 plus minus 5 marks, then your AIR can be around 87,000 to 90,000. This is the approximation which I have taken. और दोस्तों ये यही एक्सपेक्टेड Cut off रहेगी, मैं आपको ये बता देता हूँ, यही एम बी बी एस की लगभग Cut off होने वाली है। आपके सेम मार्क्स पे लास्ट ईयर में जो रैंक पे, जो मार्क्स पे जो रैंक आई थी उससे मुश्किल से 500-600 रैंक की तरफ वेरी कर सकती है, क्योंकि पेपर का लेवल सेम था, 74 के स्टूडेंट्स ने ज़्यादा अप्लाई किया था, उस हिसाब से अगर कंपेयर करें तो पाँच छः हज़ार सीटें भी बढ़ चुकी हैं। तो इन सब चीज़ों को देखा जाए तो अगर आपका ये इस रेंज के अंदर आपके मार्क्स आ रहे हैं तो आपको श्योरिटी के साथ M B B S college मिल जाएगा और आपकी Cut off ये रहेगी। तो दोस्तों ये वीडियो मैंने आपके लिए बनाया था कि आप आपके सारे कमेंट्स का एक ही वीडियो में अप्लाई कर सकूँ। अगले वीडियो में मैं आऊँगा बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ, जिसमें मैं आपको सीट डिस्ट्रीब्यूशन भी बताऊँगा जो आपकी काउंसलिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली होगी। Thank you दोस्तों, all the best for your results.